Hello everyone, welcome to my channel EGVSR इस वीडियो में हम स्टड़ी करेंगे difference between speed and velocity speed और velocity में क्या difference होता है यह हम बारिकी से समझेंगे lecture स्टार्ट करने से पहले मेरी आप special request है अगर आप मेरे चैनल पे नई है तो मेरे चैनल को subscribe जुरूर करें देखो speed क्या होती है चाल हम देखते हैं कि velocity भी एक चाल को रिपरजेंट करती है और speed भी लेकिन इसमें एक difference है minor साथ वो क्या है speed तो बताती है कि कोई भी moving body है वो कितनी तेज से या कितनी fastly move कर रही बताती है या कितना fastly move कर रहा कितना slowly move कर रहा तो वो तो होती है speed के साथ Ciao direction का भी हमें पता चले तो वो क्या होती है तो देखो speed क्या है speed of a body is the distance traveled by the body per unit time देखो speed क्या होती है किसी भी object की body की कितना उसने distance cover किया है given time में ठीक है तो क्या होता है speed is equal to distance by time distance को represent किया जया है d से और time को represent किया जाता है t से और speed को represent किया जाता है ऐसी ठीक है तो speed का formula क्या होगा distance by time इसकी definition क्या बनेगी speed of a body is the distance traveled by it भी बोल सकते है traveled by the body per unit time कि moving object ने जितना distance cover किया है उसके by में time क्या कहलाता है speed कहलाता है okay speed क्या बताती है मैं किसी भी moving object की fast move कर रहा है या वो slow move कर रहा है इसके बारे में बताता है okay distance को measure किया जाता है meter में और time को measure करते है second में ठीक है distance को measure करते है meter में जिसे हम रेपरजेंट किया गया small m से और second जो time है उसको measure किया जाता second में जो ऐसे रेपरजेंट किया गया है तो देखो इसकी SI unit क्या होगी distance की जगहें पर हम meter put करेंगे SI unit हम निकाल लेंगे तो distance की जगहें पर meter रखना है और time को represent time को किसमे measure करते है second को जो ऐसे दिखाया है S को उपर लेके जाएंगे तो क्या आएगी meter per second ये बोला जाएगा meter per second ठीक है SI unit अगर पूछी जाए speed के SI unit क्या होती तो वो होती है meter per second देखो एक बात ध्यान रखनी है अगर हम क्या करें meter में distance को measure करें तो time को करना होता है second में ठीक है अगर distance को kilometer में measure कर रहे हैं तो time measure जो time है वो किसमे मापा जाता है घंटे में hour में ठीक है तो ये बात आपको ध्यान रखनी है अगर kilometer में है तो इसका क्या आएगा kilometer per hour ऐसा unit क्या होगी meter per second तो speed में क्या है डिस्टेंस क्या होता है डिस्टेंस होता है जो total length होती है path की जो cover की है moving object ने वही क्या होता है distance होता है जैसे मैं बता हूँ आपको A point है B point है ओके तो देखो जो total एक तो इनके बीच का ये distance यहां से move करके यहां आया यहां से move करके यहां आया ठीक है कोई भी moving object है A इसकी initial position है moving object की मालो ये home है और ये क्या है school है तो ये है final position तो कोई भी student है वो अपने home से सुने चलना start किया कहां पर पहुँच गया वो अपने school पर पहुँच गया तो ये beach का जो path होगा जो उसने cover किया है ये क्या होता है distance होता है ठीक है ये होता है distance मतलब इसमें क्या है only हमें ये पता चलता है कि उसने कितना जो ये beach का distance है कितना cover किया है कितने time में किया इन दोनों की रेशों क्या होती है speed होती है तो speed हमें बताती है उस object की वह fast move कर रहा है या वह slow move कर रहा है ठीक है तो ये तो क्या है speed है तो जिसमें हमें पता चला कि जो speed होती है वह only क्या है कि ये बताती है कोई भी object fast move कर रहा है वह slow move कर रहा है ठीक है तो क्या होता है speed का क्या है only magnitude magnitude होता है इसकी कोई direction नहीं होती ठीक है तो देखो physics में होती है दो quantity एक scalar quantity होती है एक vector quantity होती है ठीक है scalar quantity क्या होती है जिसका only magnitude होता है ठीक है जिसकी कोई direction नहीं होती जैसे मैं आप ही बताया है कि speed से हमें बस चाल का पता चलता कि 50 km है ठीक है यहां मैं ऐसे बोल सकते है 50 meter per second है तो यह तो क्या है speed है तो उसका only क्या होता है magnitude होता तो यह scalar quantity है vector quantity और scalar quantity मैं करवा चुकी हूँ आगर आपने वो वीडियो नहीं देखिया तो उसका link description box में मिलेगा देख रहे ना देखो velocity क्या होती है velocity होता है हमारा displacement by time speed होती है distance by time यह ध्यान रखना है और velocity होती है displacement by time velocity हो पे body is the distance traveled by it per unit time in the given direction देखो इसमें क्या आया है यहाँ पे हम distance रखतेंगे है displacement भी आप राख सकते हो distance भी क्यों क्योंकि given direction आई तो displacement को ही represent कि रहेगा velocity हो पे body is the distance traveled by it per unit time in the given direction देखो इसमें सातमी direction का क्या हुआ है direction word आया है तो इसलिए क्या है भी velocity में सातमे direction का पता जलता है ठीक है तो velocity क्या होगी displacement by time velocity को represent किया गया है वी से displacement को represent करते हैं ड से time को represent करते हैं t से ठीक है तो अगर एसा unit पूछी जाए velocity की एसा unit क्या होती है हमें पता है अभी जो displacement है उसको हम मापते हैं meter में और time को मापते हैं second में तो क्या आई गया ऐसा unit velocity की meter पर second तो देखो जो velocity होती है वो क्या है displacement by time है तो displacement क्या था जो actual shortest length थी जो path cover किया गया था उसका सबसे छोटा रस्ता ही क्या है displacement थी जैसे एके 20 का यह जो पात है क्या है displacement है तो इसमें क्या होता है displacement में direction का भी हमें पता चलता है तो distance displacement में क्या difference यह भी मैं करवा चुकी हूँ अगर आप नहीं देखा तो उसका link description box में मिलेगा देख देना देखो क्या होता जब displacement में भी हम देखते भी direction का रोल होता है तो velocity तो होती displacement by time है तो velocity में direction साथ में होगी तो इसलिए क्या velocity क्या होती है हमारी एक vector quantity है ओके तो velocity में हम अगर यह पूछे कि क्या velocity है कोई विमालनो car है scooter है कुछ भी उसकी velocity पूछेंगे तो उसमें आएगा 50 meter per second in north direction north में है तो south direction मतलब साथ में इसमें direction लिखी जाएगी तो वह velocity होती है तो velocity has magnitude as well as direction इसलिए velocity जे वेक्टर quantity भी जो velocity होती है उसकी direction भी होती है उसका magnitude भी होता है बट speed की only magnitude magnitude होता है ठीक है तो अब मैं आपको करवाऊंगे इन में difference यह मेली हमने जाना है speed क्या होती है velocity क्या होती तो आपको बस ध्यान रखना speed से हमें only यह पता चलता है कि यह object कितना lightly move कर रहा है ,ício कि स्लोली बोकर रहा है बट velocity से साथ में हमें पता चलता है कि je कोई भी moving object है किस direction में मूग कर रहा है ओकै तो यह होती है जैसे कि मालों की यहां पर हमारा घर है ठीक है तो स्पीड में हम 50 km बोला तो यह कहीं भी हो सकती है इसे हमें कोई पता नहीं चलता बट वेलोसिटी बताएंगे तो जैसे यहां है तो हम बोलेंगे उपर है 50 km पर सेक्ट तो यहीं नोर्थ डिरेक्शन साउथ डिरेक्शन एस् अब मैं आपको डिफ्रेंस करवाँ तो कि यह बहुत इंपोर्टन टोपिक है इनमें डिफ्रेंस पूछा जाता है स्पीड और वेलोसिटी में क्या डिफ्रेंस होता है ठीक है तो देखो डिफ्रेंस बिट्विन स्पीड एंड वेलोसिटी स्पीड क्या होता है डिस्टेंस ट्रैवल बाई बोड़ी पर यूनिट है ठीक है तो देखो जो speed है it has no direction है मैं अभी आपको समझा चुको इसकी कोई भी direction नहीं होती बट velocity has a specific direction ठीक है speed is a scalar quantity scalar quantity क्यों है क्योंकि इसका magnitude magnitude होता है velocity is a vector quantity क्यों velocity की direction भी होती और magnitude भी होता ठीक है ठीक है तो फिप्ट पॉइंट इसका क्या होगा इसकी अगर ऐसा unit देखे हम speed की भी ऐसा unit meter per second होती और velocity की भी ऐसा unit meter per second होती वो कैसी होती है क्योंकि जैसे इसका फार्मॉला था distance by time distance को मेजर करते हैं meter में जैसे कि मैं आपको करवाओं भी meter per second क्यों आया है जो speed है वो होता है हमारा distance by time ठीक है तो यहां से हमें पता है भी जो distance हो मेटर में मेजर किया जाता है meter को रिपरजेंट किया है जब हम क्या करेंगे second को उपर लेके जाएंगे तो यह माइनस का होगा इसलिए क्या बोला जाता है यह meter per second ओके ऐसी velocity में होता है सेम displacement को मेजर करते है meter में time को second में इसलिए इसका भी क्या हैगा meter per second ठीक है इसका six point क्या होगा जो speed of a body can be positive और zero but not negative देखा जो speed होती है किसी moving object की वो positive हो सकती है वो negative हो सकती है ठीक है sorry वो positive हो सकती है zero हो सकती है but negative नहीं हो सकती देखा कैसे positive zero होगी देखा zero तो कब होगी जब कोई भी object rest की position में है रेस्ट की पोजिशन में है तो वह मूव ही नहीं कर रहा क्योंकि स्पीड तो मोशन के बारे में बताती है तब जाके उसकी स्पीड क्या होती है जीरो होती है बट स्पीड कभी भी नेगेटिव नहीं होती क्योंकि इसमें डियरेक्शन का रोल नहीं होता जो वेलोशिटी है वह positive भी होती है negative भी होती जीरो भी होती है कैसी होगी देखो मालों कि कोई object है A से चलना स्टार्ट किया circle में है जैसे object ने यहां से चलना स्टार्ट किया दोबारा से वह इसी position के ऊपर आ गया देखो हमें पता है कि जो displacement होती है वो क्या होता है इनिशिल और फाइनल पोजिशन के बीच का distance होता है ठीक है तो इसकी initial पोजिशन भी A है और final पोजिशन भी A है तो इनका difference करेंगे A minus A तो 0 आया देखो जो displacement है displacement क्या था initial और final position के बीच का जो path था वही होता था ठीक है so test length होती थी जब displacement 0 होगी तो velocity तो हमारी होती displacement by time है जब displacement 0 है 0 by कुछ भी करेंगे हम तो वो 0 होगा इसलिए velocity क्या होगी 0 होगी ठीक है ऐसे जैसे मैंने डाइग्राम बना है north, south, east, west उपर की तरफ जैसे north direction में 50 km per hour नोर्थ डारेक्शन में यह displacement उसने डिस्टेंस कवर किया अगर हम south direction में देखेंगे तो यह negative आएगा minus 50 km per hour ठीक है तो ऐसे होता है यह positive, negative और 0 ठीक है तो देखो हम इन से क्या है numerical भी solve किये जा सकते भी क्या-क्या formulas यहां से निकल सकते है देखो, जो speed है वो क्या होती है distance by time ठीक है देखो, यहां से हमारे तीन formula निकल सकते हैं एक formula तो यही हो गया speed is equal to distance by time आगर मैं यहां पे time की value निकालना हूँ तो time किसके एकवल होगा time होगा distance by speed time क्या होगा distance by speed ओके, यह formula होगा एक second और third formula क्या होगा अगर distance की value निकालनी है देखो, distance की value हम निकालेंगे distance को right side में रखेंगे तो time distance के divide में है तो यह left side में जाएगा speed की तरब तो यह multiply में होगा तो distance की value क्या निकलेंगे यहां से distance की value होगी speed multiply time speed multiply time ठीक है तो यह formula यहां से निकल के आ जाएगे देखो, तीन formula हमारे निकलेंगे एक तो यही होगा speed is equal to distance by time अगर हम time की value निकालेंगे time में क्या होगा time इस side आएगा speed इसके divide में होगी distance by speed अगर दो चीज का हमें पता है time निकालना है या speed निकालना है जैसे time दे रखा भी 5 second ठीक है मैं numerical करवाँ time दे रखा है 5 second और distance दे रखा है 20 meter ठीक है यह दे रखा है तो speed क्या होगी इसमें speed की value निकालनी है तो पहले हमें पता होना चाहिए speed के फार्मुले का speed क्या होती है distance by time speed होती है distance by time तो देखो speed की तो value निकालनी है speed की value तो हमें निकालनी है तो distance कितना है 20 meter 20 और यह देखना meter में है तो time second भी होना चाहिए ठीक है और time है 5 second तो cut करेंगे 5,4,20 तो speed क्या आएगी 4 meter पर second ठीक है ऐसे ही तो में रिकाल सोल होंगी अगर speed की value नहीं दे रखी है तो हम time की value निकाल सकते है जो मैंने अभी फार्मुले करवाई है ऐसे ही velocity से आएगी हमारे फार्मुले जैसे कि यहाँ है velocity में क्या होता है speed की जगह पर velocity आएगी distance की जगह पर displacement आएगी सेम वैसे ही time की value क्या निकले की displacement by velocity और displacement की value क्या निकले की velocity multiply time ठीक है तो ऐसे क्या है इन फार्मुले से हम numerical को शोल कर सकते हैं ठीक है तो यह थी हमारी आज की वीडियो जिसमें मैंने आपको समझाया है speed और velocity क्या होती है उनके बीज में क्या differences है और कैसे हम इनके फार्मुले से related numerical solve कर सकते हैं कितने फार्मुले इन से निकलेंगे एक speed वाले speed is equal to distance by time से हम तीन फार्मुले निकाल सकते हैं speed का, एक time के वहले find out करना तो वो फार्मुला, एक distance find out करना तो वो फार्मुला उमीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी helpful लगी होगी अगर ये वीडियो आपको helpful लगी है तो like कीजिए, अपने friend को share कीजिए bell icon के बटन गोल पे प्रेस कीजिए ताकि मैं आगे और वीडियो बनाऊंस की notification आपको मिलती रहे मेरे चैनल को subscribe जुरूर करें thanks for watching this video